देखिए बोर्ड एक्जाम में अच्छा परसेंटेज बनाने के लिए तीन बाते बहुत ज़्यादा जरूरी है पहला पढ़ाई करना, दूसरा पढ़ीवी चीजों का रिविजन करना और तीसरा पढ़ीवी चीजों का एक्जाम में अपलाई करना लेकिन देखिए कई बारने इस्ट्रेंट्स किसी कारण वस्ते अच्छी पढ़ाई नहीं कर पाते हैं, उनकी एक्जाम की तयारी उतनी अच्छी नहीं हो पाती है और ये बात तरह है कि अगर आपकी exam की त्यारी अच्छी नहीं होगी तो आपका exam भी अच्छा नहीं जाएगा लेकिन दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको जो trick देने वाला हूँ अगर आप इस trick को अच्छे से समझ ले तो इस trick को आप exam में अच्छे से apply करते हो तो आप निश्ची थी exam में बिना पढ़े भी अच्छा percentage बना सकते हो अच्छा score करके आ सकते हो तो आप सभी के मन में अब ये सवाल जरूर आ रहा होगा कि या आखिर ऐसी कौन से trick है जो हमें बिना पढ़े भी exam में अच्छा percentage दिला सकती है तो इसके लिए आपको ये वीडियो पूरा देखना होगा दोस्तों तो आईए अब बगएर समय को बरबाद किये सुरू करते हैं वीडियो को तो इस technique का नाम है answer framing technique जी हाँ दोस्तों आप answer framing technique का यूज़ करके आप किसी भी question का answer लिख सकते हो तो आइए अब समझते हैं कि answer framing technique क्या है तो हता है कि question के according ये answer को frame करना answer को बनाना answer को लिखना कईबार क्या होता है देखे ay question में ही answer छुपा हुआ हुआ होता है हमें question से ये answer को ढूलना होता है बाता है बिस आंसर को बनाना होता है जैसे मैं आपको एक example से समझाता हूँ, आपसे question पूछ लिया कि अमल छार और लबन का वर्नन करे, तो आप जानते हो कि अमल क्या होता है, आपको इस तरह से लिखना है कि अमल वह पदार्थ है जो स्वाद में खटा होता है, और आपको कुछ अमल के नाम डाल देने हैं, जैस जैसे अगला कुछ आपसे पूछ लिए कि अप छार, तो छार आप क्या लिखो कि छार वह पदार्थ है जो स्वाद में कड़वा होता है, और आपको कुछ छार के नाम डाल देने हैं, जैसे KOH, potassium hydroxide, और NaOH, sodium hydroxide, और लबन क्या होता है, लबन वह पदार्थ है जो अमल और तो आपको इस तरह से दोस्तो हर question को आपको answer frame करना है, जैसे आप से पूछ लिया, explain second world war, तो हमें पता है कि second world war किसके कारन रुआ था, Hitler की वज़े से हुआ था, तो आपको Hitler के according answer को frame करना है, दोस्तो, आपको Hitler के according answer लिखना है, Hitler ने इस पर आकरमन किया, Hitler ने उस पर आकरमन अपने answer को frame करना है, जैसे दूतिय विसूद में keyword क्या था, Hitler, तो Hitler के according आपने answer को पूरा बनाया, answer को frame किया, तो उसी तरह हर question में, दोस्तो, कोईनों कोई keyword छुपा होता, आपको keyword को पकड़ना है, उसके बाद आपको answer को frame करना है, इसी तरह से दोस्तो, आप जो question आपको ज में आना चाहिए दोस्तो, तभी आपको exam में अच्छे marks मिलेंगे, तो दोस्तो ये थी वो technique जो आपको दोस्तो बिना पढ़े भी exam में अच्छा percentage बना के दिला सकती है, अगर जो question आपको exam में नहीं आ रहा है, तो आप answer framing technique का use करके answer को अप लिख सकते हो, तो मैं उमीद कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, अगर आपको वीडियो अच्छी लगे, तो वीडियो को like जरूर कर देना, और चैनल को please subscribe कर ले और bell icon को जरूर प्रेस कर लेना, ताकि जब भी हमारी कोई अगली वीडियो आए, तो उसका notification आपको जल से जल मिले